हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं अगर मजबूती के साथ काम कर बूत को जीत लिया तो आप और विधान सभा और लोग सभा को भी जीत लोगे अमिज शाह ने अपने जोशीले अंदाज में कहा कि जिस तरह से अटल जी, अद्वानी जी, सुंदर सिंग भंडारी और भैरो सिंग शेखावत जैसे नेताओं ने जिस पार्टी की नीव रखी उस भारती जंतापार्टी ने पुर्खों के पुन्य से प्रधान मंत्री नुरेंद्र मोदी के नेतरत्व में देश में भाजपा को शीर्ष पर पहुँचा दिया है और उसी का परिनाम है कि आज भाजपा के पूरे देश में 11 करोड से अधिक बीजेपी के कारे करता और 19 राज्यों में सरकार है भाजपा की राश्ट्री अध्यक्ष अमिच शाह ने कहा कि राजपा का गड़ है और मुख्यमंत्री वसुंद्रा राजे के नेतरत्व में जो चुहमुखी विकास हुआ है और प्रदेश बिमारू राज्यों के बजाए विक्सित राज्यों में अपनी पहचान बना चुक उन्होंने कहा कि जिस तरह से अकेले असम के अंदर 40 लाग बाहरी गुस पैठियों को देश से बाहर निकालने का भाजपा सरकार ने जो बीड़ा उठाया है उसे कॉंग्रेस सहित विपक्षी दलों को ना जाने क्यों पीरा हो रही है जबकि भारती अजंता पार्टी की कें केंदर सरकार नरेंदर मोदी के नेतरत्म में पूरे देश के अंदर चोरी छिपे घुस आए घुस पैठियों के पहचान कर बाहर निकालने का प्रयास कर रही है उन्होंने OBC सम्मेलन में बोलते हुए कहा कि केंदर और राज्य सरकार ने OBC की जातियों के लिए जो आयोग बनाने का कारे हाथ में लिया है उसका लाभ इन सभी जातियों को मिलेगा उन्होंने कहा कि राज्य स्थान में ही नहीं बल्कि पूरे देश में भारतिये जनता पार्टी ने OBC की हर जाति को संगठन में महत्व पूर्ट स्थान दिया है उन्होंने Jodhpul उसम भाग भर से आ